ये क्वेश्चन gate 2016 में पुट हुआ है, पूरा क्वेश्चन मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। देखो इसमें क्या पूछ रहे हैं, फ्रेम साइज है 1000 बाइट्स का, ट्रांसमिशन रेट ऑफ सेंडर है 80 kbps, एक्नॉलेजमेंट का साइज है 100 बाइट्स का, transmission rate of receiver 8 kbps, propagation time is 100 millisecond. और पूछ रहे हैं, बता रहे हैं कि assume no frame is lost, और आपसे क्या पूछ रहे हैं, find throughput of sender in bytes per second. ठीक है, ये वही स्टॉप एंड wait का ही क्वेश्चन है, पूरा क्वेश्चन मैं डाल दूंगा तो आप प्लीज उसको पढ़ लेना। तो आप देख रहे हो इसमें सब कुछ दे दिया आप, मतलब अभी तक जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में क्वेश्चंस बताए आपको 2015 में 2005 में जो भी क्वेश्चंस आए थे उसमें एक्नॉलेजमेंट नेग्लिजिबल मानी थी, और मैंने आपको बार बार बताया था कि प्लीज फॉर्मूले मत रटना, अगर आप फॉर्मूलेज को रटोगे तो फिर एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे जो आपको कंफ्यूजन में डाल देंगे। तो बिल्कुल उसी टाइप का क्वेश्चन है, एक्नॉलेजमेंट का साइज भी दे दिया और even transmission rate of receiver अलग है, ट्रांसमिशन रेट ऑफ सेंडर भी अलग है, क्योंकि हो सकता है सेंडर ज्यादा स्पीड से सेंड कर रहा हो और रिसीवर थोड़ा कम स्पीड पे सेंड कर रहा हो एंड सो ऑन। तो वो सब मतलब सब कुछ दे के आपको क्वेश्चन बनाया है ये, ठीक है। ओके, तो खैर क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है क्योंकि आपसे थ्रोपुट पूछा हुआ है यहाँ पे। तो थ्रोपुट में आपको क्या बताता था कि एक्चुअली कितनी स्पीड पे हम डेटा भेज पा रहे हैं, actually how fast we can send data, how fast we can send data. Okay, तो that is throughput. तो अगर आपको नहीं पता क्या है ये सब थ्रोपुट वगैरह क्या होता है एग्जैक्टली, तो प्लीज मेरा वीडियो देखो, बैंडविड्थ थ्रोपुट एंड डिले। ठीक है, एक वीडियो मैंने बनाया था बैंडविड्थ थ्रोपुट डिले के नाम से, आप उसमें देख सकते हैं, मैंने पूरा अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ठीक है, हम फाइनल क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखो टोटल टाइम देखा जाए, अगर हम पूरा एक साइकिल का टाइम देखें, ये सेंडर है ये रिसीवर है, यहाँ से एक फ्रेम जाएगा और यहाँ से एक एक्नॉलेजमेंट आएगी। ठीक है, तो हम बोलेंगे ना कि हमारा एक फ्रेम सेंड हो गया क्योंकि उसके बाद ही सेंडर दोबारा फ्रेम सेंड कर पाएगा, है ना। तो फाइनली ये हमारा टोटल टाइम है। ठीक है, तो ये टोटल टाइम मुझे बताओ कितना है। ठीक है, ओके, मैं प्रॉपरली लिख देता हूँ, this is our total time. Okay, हाँ जी, तो टोटल टाइम देखते हैं जरा कितना आएगा। देखो आ, सबसे पहले तो प्रोपेगेशन टाइम लगेगा ना, सेंडर साइड से फ्रेम चलेगा तो एक प्रोपेगेशन टाइम और एक transmission time for the sender. Propagation time कितना है, प्रोपेगेशन टाइम है हमारे पास 100 मिली सेकेंड का, और ट्रांसमिशन टाइम कितना होगा, message size upon bandwidth. Message size कितना गिवन है, फ्रेम का साइज है एट वन थाउजेंड बाइट्स, तो प्लीज ध्यान रखना बाइट्स है ना, तो इसको बिट्स में बना लो, दैट मीन्स 8000 बिट्स। और आपका ट्रांसमिशन रेट कितना है, 80 kbps, तो 80,000 you can say bits per second. ठीक है, this is our transmission time. Plus अब एक्नॉलेजमेंट के लिए, एक्नॉलेजमेंट चलेगी तो उसको भी प्रोपेगेशन टाइम तो लगेगा 100 मिली सेकेंड का, और फिर आपका ट्रांसमिशन टाइम लगेगा फॉर एक्नॉलेजमेंट। और ट्रांसमिशन टाइम कैसे निकलता है, मैसेज साइज अपॉन बैंडविड्थ। और एक्नॉलेजमेंट का साइज कितना है, 100 बाइट्स है, मतलब 800 बिट्स, और डिवाइडेड बाय ट्रांसमिशन रेट कितना है, 8 kbps है, सो दैट मींस 8000 बिट्स पर सेकेंड, ठीक है। तो फाइनली हम इसको सॉल्व करेंगे तो 100 मिली सेकेंड, ये भी 100 मिली सेकेंड है और ये कितना आ जाएगा एक किस्म से वन अपॉन टेन और ये भी वन अपॉन टेन है ना, तो one upon ten second that is obviously 100 millisecond only. तो फाइनली हमारे पास 400 मिली सेकेंड आ जाएगा टाइम, ठीक है। तो अब आप ये देखो थ्रूपुट हम कैसे निकालते थे, पर सेकंड हमने कितना डेटा भेजा है एग्जैक्टली, तो 400 मिली सेकेंड्स में मैंने एग्जैक्टली डेटा कितना भेजा है, या you can say sender ने कितना डेटा भेजा है, 1000 बाइट्स। 1000 बाइट्स मतलब 8000 बिट्स ये सेंड करी गई है इन 400 मिली सेकेंड। तो एक सेकेंड में कितनी भेजी जाएंगी, 8000 डिवाइडेड बाय 400 मिली सेकेंड। तो 400 मिली सेकेंड मतलब यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करवा देते हैं टेन पावर थ्री, क्योंकि सेकंड्स में हम कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, तो फाइनली ये कितना आ जाएगा, 20 into ten power three, that is twenty K B P S. Okay, और ये आपसे पूछ किस में रहे थे, एक्चुअली आपसे पूछा जा रहा था throughputs in bytes per second, तो आप इसको बाइट्स पर सेकेंड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो 20,000 डिवाइडेड बाय 8, तो ये कितना आएगा, एट टू द सिक्सटीन, फोर बचा तो एट फाइव द फोर्टी, तो 2500 बाइट्स पर सेकेंड, ठीक है। तो this is my final answer. Okay, तो इसलिए मैं आपको प्लीज बार बार बताता हूँ, चीजें रट के मत जाना, एग्जाम में प्रॉपर जैसे मैं बता रहा हूँ एकदम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक अच्छे से सॉल्व करो, ठीक है। एक मिनट के आसपास कुछ आपका फालतू लग सकता है, बट प्रैक्टिस अच्छी होगी तो बहुत जल्दी जल्दी आपके आंसर भी आएंगे और बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर आएंगे, गलती कभी नहीं होगी। नहीं तो gate का काम ही यही है, सिली मिस्टेक्स। मैं बता रहा हूँ आपको बार बार आपसे सिली मिस्टेक्स होंगी एग्जाम में और फिर आपको बहुत पछताना पड़ेगा। बेटर ये कि सिली मिस्टेक्स ना हो, और सिली मिस्टेक्स ना हो इसका सबसे बेस्ट वे आउट है फॉर्मूलेज को मत रटो, बिल्कुल मत रटो। आप मेन कंसेप्ट्स को समझो और कंसेप्ट को एग्जाम में अप्लाई करो और अपना आंसर निकालो, ठीक, ओके।